आउजू बिल्लाहि में शेटान रजीम बिस्मिल्लाहित रुख्मान इतहीम असलाम लेकूम दोस्तों मैं हूं मुफिम रजा और आप लोग देख रही हैं वी ट्रीपल एस विर्चोल स्टूडेंट सपोर्ट सर्विशिव यूट्यूब चैनल दोस्तों आपको एक और आइकान नजर आ रहा है वो मेरा एक दूसरा चैनल 24R7 Teachers Online है दोस्तों उसके उपर मैंने अपने मुफिलिस सब्जेक्ट्स के उपर लेक्चर्स रिकॉर्ड करके रखे हैं तो मेरी आप तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि आप लोग 24R7 Teachers Online के उपर ज प्रच्किल सब्जेक्ट हैं जिसमें आपका इंटॉडक्शन टौ प्रोग्रामिंग C++ है इंटॉडक्षन टौ कंप्यूटिंग है HTML है जावा है, financial accounting है, financial management है और बहुत फ़ारे lectures वहाँ पे available है आप उस channel के उपर जाईए और वहाँ पे उन lecture से भी फाइदा उठाएं और 24R7 teachers online को भी subscribe करके उसके पहल के icon पर भी click करने ताके जब भी मेरा कोई new lecture या new video आए तो वो आप लोगों तक पहुँच सके और आप उससे सीख सके दोस्तों बात करते हैं आज की वीडियो की आज की हमारी वीडियो है CF 502 के हवाले से fundamental of algorithms की हमारी जो assignment number 3 आई हुई है उस हवाले से है तो चलिए हम लोग समसे पहले अपनी इस assignments की requirement को देख लेते हैं दोस्तों हमें इस assignment के अंदर दो question दिये गए हैं पहला question है draw an undirected graph for the following urgency list we present as given below हमें एक urgency list दी गई है और with the help of this list we have to prepare the undirected graph हमने undirected graph बनाना है list में बहुत सारे item है इसकी पहली रोग के अंदर हमें one, four और six दिया गया है उसके बाद अगली रोग के अंदर हमें five, three, one दिया गया है अगली रोग के अंदर हमें four, two दिया गया है और अगली रोग के अंदर हमें one, two, three दिया गया है और इसके बाद last row के अंदर हमें 6 और 5 दिया गया है और ये हमें एक list दी गई है इस list की मदद से हमने undirected graph बनाना है ये तो है दोस्तो हमारी first requirement इस assignment की उसके बाद second requirement या second question के अंदर भी हमें एक matrix दिया गया है और with the help of this matrix we have to prepare the directed graph हमने इससे directed graph बनाना है दोस्तो आपको इसमें नजर आ रहा है कि पहली रोक इंदर 1,2,3,4,5,6 दिया गया है और इसी तरह अगर हम इसके बाहर इस box के बाहर vertically देखें तो वहाँ पर भी 1,2,3,4,5,6 दिया गया है मत्राब यह कि यह हमारे पास जो matrix है वह fix by fix का है इसके अंदर 6 rows है और 6 ही column है इसकी पहली रोक के अंदर हमें 0,1,0,1,0,0 दिया गया है और इसी तरह 4th row के अंदर हमें 0,0,0,0,0,0 और end में 1 दिया गया है इसी तरह अगर हम row number 5 की बात करें तो वहाँ पर 0,0,0,0,0,0 और 1 दिया गया है और आखरी row के अंदर हमें 0,1,0,0,0,0 दिया गया है दोस्तों ये हमें एक matrix दिया गया है जिसके अंदर हमें binary shape के अंदर हमारे पास values हैं 0 और 1 की शकल में हमने इस matrix की मदद से directed graph बनाना है दोस्तों ये हैं हमारी if assignment की requirements चलिए जी इसके solution की तरफ चलते हैं इसके solution की तरफ जाने से पहले मैं आप लोगों को दोस्तों बता दूँ कि हमने पहले question के अंदर undirected graph बनाना है और दूसरे question के अंदर directed graph बनाना है दोस्तों सबसे पहले मैं आप लोगों को थोड़ा से guide कर देता हूं बलके बता देता हूं कि directed graph क्या होता है और undirected graph क्या होता है दोस्तों ये नाम से ही जाहिद है जो हमारा directed graph है वो direction को represent कर रहा है कि वो एक direction के अंदर होगा किसी एक तरफ होगा जबकि जो undirected graph है ये ये represent करता है कि हमारा जो undirected graph होगा उसकी कोई direction नहीं होगी वो ऐसे ही graph तो होगा लेकिन उसके जो edges या nodes है वो आपस में उनकी कोई direction या कोई एक तरफ represent नहीं करेगा तो इसलिए इस stage के उपर हमारा ये समझना ज़रूरी था कि directed और undirected graph में फर्क क्या है तो जो directed graph है वो हमारी direction को represent कर रहा है कि उसकी एक direction होगी और जब ये graph बनेंगे तो मैं आपको दिखाऊंगा कि कैसे उनकी एक direction है और जो undirected graph है वो direction को represent नहीं करता वो undirected होगा तो चलिए जी हम undirected हमारी जो first requirement है उसको देखते हैं और उसके लिए हमें एक list दी गई थी ये list आप लोगों के सामने आ गई है जिसकी पहली रोग के अंदर एक, चार और छे था दोफ़ती रोग के अंदर पांच, तीन और एक था फिर चार और दो था वन और टू और फिर थ्री फिर फिक्स और फाइव था दोफ़तों इस list को हम एक array के जरीए भी represent कर सकते हैं कि इसकी जो पहली रोग है ये आपके सामने एक green color के अंदर array मैंने ले ली है जिसका नाम मैंने x array रख दिया है, अब यहाँ पे रेखें array में क्या होता है array में यही होता है कि हम पहले उसका जो index है zero index से start होती है तो x, zero, x, one, x, two, x, three, x, four और x, five तक यह जा रही है और इसका मतलब यह ही है कि यह जो हमारे पहली रोग हमें दी गई है इसको हम पहली index के उपर रखेंगे मतलब x, zero के उपर जो हमें दूसरी रोग दी गई है उसको हम अपनी दूसरे index एक्स यानि एक्स वन के उपर रखेंगे, फिर इसी तरह तीसरे के उपर, फिर पिछ ओथे के उपर और पांचवे के उपर हम यह रखेंगे, तो ये मैंने एक एरे की शकल और हमारे जो बुक है, उसके अंदर भी हमें ऐसे ही समझाया गया, तो इसलिए यहाँ पर मैंने भी ज़रूरी समझा कि यहां पर ये array ही ले लूँ उसके बाद अब देखें जो हमारा पहला index है पहले index के उपर हमारे पास देखें वन है और वन से अगे 4 है और 4 से अगे fix है तो हम ने इसकी node बनानी है तो देखें screen के उपर आपको पहली node नज़र आ रही है जिसके अंदर 1 लि तो हम यहां पर एक और नोड डूर लेंगे यहां पर आपको फिक्रिम के उपर फोर नज़र आ रही है और यहां से लेकर for तक हम एक एरो लगा देंगे जैसे हमें यहां पर दिखाया गया है कि one से फोर तक एक edge जा रहा है इसके बाद देखें हमारे पर fix है तो हम जो है fix लेंगे fix यहां पर लिया हमने और इसमें भी यही है कि 4 की तरफ से एक arrow जो है वो fix की तरफ जा रहा है जैसे हमें यहां पर list के अंदर दिखाया गया है और इन जब हम nodes को ऐसे ही मिलाते चले जाएंगे तो इस से जो है हमारा undirected graph बनता चला जाएगा और यहां पर देखें कि अगर हम इसी तीन nodes को देखें तो यहां पर कोई इनकी direction नहीं है देखें पहले 1 आ गया है फिर 4 आ गया है और फिर fix आ गया है हाला कि अगर हम directed graph के बात करते हैं तो 1 के बाद 2 आता 2 के बाद 3 आता 3 के बाद 4 आता 4 के बाद 5 और इस तरह यह एक direction को के एक ही direction के अंदर हैं सारी nodes तो यह हमारा undirected है यह हमने 3 ही nodes के उपर देख लिया है कि पहले 1 है फिर 4 है और फिर 6 है इसके बाद हमारी आ जाती है जी दूसरे index वाली row इसके उपर देखें 5 है अब हमारा 5 जो है वो कहीं से point नहीं हो रहा तो 5 जो है वो point कर रहा है यानि इससे 1 arrow 3 की तरह जा रहा है तो हम यहाँ पर 5 लेंगे और 5 के बाद हम जो है एक 3 लेंगे तो यहाँ पर देखें यह मैंने 5 लिया और 5 के बाद 3 लिया 3 और उसके बाद 5 से एक arrow जो है हमने 3 की तरफ जो है लगा दिया है जैसे हमें list के अंदर दिखाया गया उसके बाद 3 जो है आगे 1 की तरफ एक arrow लेकर जा रहा है तो हम देखें यहाँ पर 3 है और यहाँ पर 1 है तो यहाँ पर हम एक arrow लगा देते हैं जो 3 से 1 की तरफ जा रहा है इस तरीके पे हमारा ये एक 3 की शकल बनती चली जा रही है और हमारी row number 2 भी इस तरीके से complete हो जाती है इसके बाद हमारी raw number 3 की बारी आती है raw number 3 में देखें पहले 4 है 4 देखें already हमारे पाफ दिया हुआ है और 4 से 2 की दिरफ है तो अब 2 नहीं दिया हुआ तो हम एक 2 लेते हैं और 2 ये देखें यहां पर मैंने लिया और यहां 4 से एक arrow जा है उसके बाद हमारी raw number 4 की बारी आती है यहां पर देखें 1 है 1 already है 1 से 2 की तरफ और 2 से 3 की तरफ तो हम यहां 1 से 2 की तरफ एक arrow लगाया यह देखें यह लग गया और उसके बाद 2 से 3 की तरफ तो 2 से हमने 3 की तरफ लगा दिया तो यह भी एक जो है direction बन जाती है लिकिन चूकर हमारा undirected graph है तो इसलिए हम 1 से 2 की तरफ यह direction तो ठीक बनती है 2 से 3 की तरफ भी direction ठीक बनती है तो 3 से 4 की तरफ बननी चाहिए वो नहीं है तो इसलिए यह हमारा undirected graph बन जाएगा तो इसके बाद लाफ्ट रो बच जाती है, लाफ्ट रो में देखें, एक एर्व हैं अर्व तो हम फिक्ष से फाइव तक एक एर्व लगा जते हैं, इस दिखे से हमारी यह जितनी लिष्ट हमें दी गई थी, urgency list तो इसकी मदद से हमने ये undirected graph बना दिया है और ये आपको बताता चलूँ के मेरी जतनी भी वीडियो होती हैं वो फिरफ और फिरफ आपको idea देने के लिए होती है तो ये मैंने एक idea आप लोगों से share कर दिया है के undirected जो graph है वो कैसे बनेगा तो आप भी इसको as an idea ही consider किजिए इसके बाद हमारे जो question number two था उसके अंदर हमने बनाना था directed graph तो चलिए उसके solution की तरफ बढ़ते हैं और देखते हैं कि जी directed graph कैसे बनता है और जैसे मैंने आपको पहले भी बताया कि जो directed graph है वो एक direction को represent करता है तो चलिए इसका जो हमें data दिया गया है वो आप लोगों के हमने screen के उपर आ रहा है कि हमें एक box दिया कि है matrix का और उसके अंदर जो है हमें numbers दिये गए हैं इसमें rows हैं और columns हैं जो rows हैं उनको हम represent करते हैं वेट्रेशिव कहते हैं तो इसके अंदर पहली row है दूसरी है तीसरी है चोथी है पांच में छेटी है और इसी तरह column बीचे हैं तो यह हमारा fix by fix का एक matrix है तो पहली row के अंदर वीडो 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 है दूसरी row के अंदर वीडो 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 है और आखरी रोक अंदर 0, 1, 0, 0, 0, 0 है इसी तरह जैसे हमने कहा कि रो को हम represent करती है वेट्रेशिव को तो इसी तरह जो हमारे columns हैं वो represent करते हैं edges को कि अगर हम इदर से पहली row लेंगे और इदर से पहला column लेंगे तो यह जो 0 है यह हमारे edge को represent कर देगा row जो है वो हमारे वेट्रेशिव को represent करेगी अब देखें यहाँ पे भी हमने tree ही बनाना है लेकिन वो directed tree होगा तो हम सबसे पहले एक node लेते हैं 1 अब यहाँ पे देखें कि हमारा 1, 2 के उपर है ठीक है इसके बाद हम लेते हैं 2 हमारी एक और जो है line आ गई और यहाँ फे हमने 1 फे 2 की तरफ जो है एक line लगा दी इसके बाद देखें हमारा जो अगला column है उसके अदर भी 0 है और अगले column के उपर हमारा 4 है तो हम जो है 4 लेंगे अब देखें कि यह हमारा वेट्रिशिव है और edges जो है वो 2 के उपर है और 4 के उपर है क्योंकि 1 जो है 2 के उपर लिखा हुआ है और 4 के उपर लिखा हुआ है और बाकी सारी जितनी भी हैं वो हमारे वी रो हैं तो हमने 1 लिया और 1 के साथ 1 edge हमने 2 के साथ जोड़ दिया और 1 edge हमने 4 के साथ जोड़ दिया इस तरीके से हमारी जो first row है वो complete हो जाती है उसके बाद देखें 2 है 2 का 1 edge जो है वो 2 के साथ है और 1 edge उसका 5 के साथ है तो हम जो है 2 का जो 1 edge 2 के साथ है इसका मतलब यह है कि यहां पर loop कर रहा है तो हम 2 का जो 1 edge 2 के साथ है उसको देखें मैंने यहीं पे निकाल कर और यहीं 2 के उपर ही लगा दिया है जब F ही कोई situation tree के अंदर आ जाती है तो इसको हम looping looping के बारे में आप लोग पहले भी बढ़ चुके होंगे मुझे ब्यादा इतने detail में जाने की जरूरत नहीं है तो यहां पर यह 2 के साथ loop कर रहा है उसके बाद देखें अगला जो हमें edge दिया गया है वो 5 के उपर दिया गया है 5 अब node हमारे इसके अंदर नहीं है तो हम वो 5 की node insert कर ली हमने और इसके साथ देखें 2 से हमने एक edge जो है वो 5 की तरफ लगा दिया है इसके बाद हमारे यह जो second row है यह भी complete हो जाती है इसके बाद हमारे बारी आती है third row की अब देखें 3 हमारे इसके अंदर नहीं है लेकिन 3 जो है वो 2 के साथ एक edge बना रहा है और एक 6 के साथ बना रहा है तो हम इसके अंदर 3 ले ले लेते हैं और 3 जो है यहां पर 6 के साथ बना रहा है 2 के साथ तो हमने पहला 2 के साथ इसको मिला दिया है और फिर six के साथ, तो हम यहां से एक line जो है, वो six के साथ मिला देगी, उसके बाद हमारे पास four आ गया, four already है, पड़ा हमारे पास four जो है, देखें, six के साथ ही edge बना रहा है, मिल रहा है, तो हम four का जो है, बाकि सारे zero है, और last six के अंदर, six column के अंदर one है, तो हम four का एक edge जो ह है, वो six के साथ मिला देंगे, और आप देखें के यहां पर भी एक tree की शकल बनती चली जा रही है, उसके बाद, हमारे पास four आ गया, four का हमने six के साथ मिला दिया, five को भी हमने six के साथ मिला दिया, यहां पर देखें, बिल्कुल six के साथ है, तो five को भी हमने six के साथ मिला द है तो हमने उसका एक एच जो है यहां से एक लाइन लेकर तू के साथ भी बिला दी और इस तरीके पहे हमारा एक graph बन गया तो दोस्तों यह है हमारा डिरेक्टिव ग्राफ, तो यह भी, आपको बताता चलना ये भी मैंने एक आइडिया ही आप लोगों से शेयर किया है डिरेक्टिड ग्राफ बनाने का और अंडिरेक्टिड ग्राफ बनाने का दोस्तों ये थी हमारी असाइन्मेंट CS502 Fundamental of Algorithms की मुझे उमीद है आप लोगों को आइडिया मिल गया होगा एंड पर मैं फिर आप लोगों से गुषारिश करूँगा आप लोग जल्दी फे उपन की जाए www.youtube.com teachers online for you उस पर जाईए वहाँ पर मेरे lectures available है CF101 के, MGT101 के, CF201 के, MGT201 के, STML के और Java के और बहुत सारे lectures वहाँ पर फिरीज available है आप लोग उस चैनल पर जाईए ना फिरफ उसको subscribe करें बलके bell के icon का पर भी click करें ताके जब भी मेरी कोई नई वीडियो आए वो आप लोगों तक पहुंच सके और आप उससे सीख सकें दोस्तों मिलते हैं अगली किसी assignment solution के साथ या जेडिबी solution के साथ वो फोकत तक के लिए मौफिन भाई को इजावत देजिए थैंक यू बरी मच दोफ्तों अला हाफिज